जय हिंद, वणकम, सत श्री अकाल, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sonu army classes पर। फ्रेंड्स, आज हमारी मैथ्स की क्लास रहने वाली है। मैथ्स की क्लास में हम पढ़ रहे थे एरिया यानी कि क्षेत्रफल। इसका हम पार्ट वन कर चुके हैं, जिसमें हमने सर्कल, रोम्बस और समलंब चतुर्भुज के जो क्वेश्चंस थे वो डिस्कस किए थे। हम इस क्लास को आज के वीडियो में कंटिन्यू करेंगे और आज के वीडियो में हम कवर करेंगे आयत यानी कि रेक्टेंगल और स्क्वायर से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं या बहुत ज़्यादा आईएमपी है। और फ्रेंड्स, आज की जो क्लास है इसकी पीडीएफ आपको Sonu Army Classes ऐप के अंतर्गत मिल जाएगी और Sonu Army Classes में आपको ये मिल जाएगी फ्री क्लासेस के अंदर। तो आप Sonu Army Classes ऐप पर जाइए और वहाँ पर जाकर इसकी पीडीएफ अगर देखना चाहते हैं तो चेकआउट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक और बात, AGNIVEER TECHNICAL के स्टूडेंट्स और nursing assistant के जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए फिजिक्स और केमिस्ट्री का डिटेल कोर्स लॉन्च कर दिया गया है Sonu Army Classes ऐप पर। उस कोर्स में आपको कंप्लीट फिजिक्स और केमिस्ट्री मिल जाएगा विद डिटेल सॉल्यूशन, और आपकी जो एग्ज़ाम अभी तक हो चुकी है और जो होने वाली है उसको ध्यान में रखते हुए ही वो कोर्स क्रिएट करा गया है। तो आप एक बार जाकर ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। उस कोर्स में आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएगी हर एक टॉपिक की विद पीडीएफ और विद डिटेल सॉल्यूशन। और जाइए और ऐप पर जाकर ज़रूर एक बार कोर्स को चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए इस क्लास को हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के।
क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल 150 वर्ग इकाई है, इसका परिमाप भी दे के रखा है 50 इकाई, तो इसकी लंबाई और चौड़ाई क्या होगी ये आपसे पूछा गया है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में आपको क्या क्या दे के रखा है, एरिया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना होता है वो लेंथ इंटू ब्रेड्थ, जो कि कितना दे के रखा है फ्रेंड्स 150। और इसका परिमाप आपको मैं बता दूं कि रेक्टेंगल जो होता है, रेक्टेंगल का परिमाप, परिमाप क्या होता है, सारी भुजाओं का सम। तो ये लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है, ये भी लेंथ होती है और ये ब्रेड्थ होती है। तो breadth plus length plus breadth plus length, यानी कि कितना हो जाएगा इसका perimeter two of L plus B, जो कि कितना दे के रखा है 50। यहाँ से हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो 25 आ जाएगा। अभी हमें क्या करना है, L square plus B square निकालना है। एल प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे, क्यों लगाएंगे इसकी ज़रूरत हमें आगे पड़ेगी, इसलिए L square plus B square plus two L into B. अब यहाँ पर एल प्लस बी का सम हमें पता है कितना है, 25 का स्क्वायर और L square plus B square plus two L into B कितना देके रखा है 150। तो यहाँ तक ही इस इक्वेशन को मैं छोड़ देती हूँ। फिर मुझे निकालना है क्या, एल माइनस बी। अब ये क्यों करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पर लेंथ और ब्रेड्थ दोनों इनको चाहिए, और लेंथ और ब्रेड्थ हम कैसे निकाल सकते हैं, अगर दो इक्वेशन बन जाए एक बार प्लस की और एक बार माइनस की, तो दोनों को जोड़ के हम निकाल सकते हैं, इसलिए हम ये स्क्वायर वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर L square L minus B के होल स्क्वायर बराबर कितना होगा, L square plus B square माइनस का टू एल बी। तो वैल्यू पुटअप कर देते हैं, L square plus B square की वैल्यू हम यहाँ से निकाल के यहाँ रख देते हैं, तो ये टू ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा और minus two into one fifty और ये भी हो जाएगा minus two into one fifty. यहाँ से निकल जाएगी एल माइनस बी के होल स्क्वायर की वैल्यू। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर निकाल लेते हैं, इसको ऐसे निकालूंगा मैं ट्वेंटी प्लस फाइव का होल स्क्वायर करके, और ये हो जाएगा two two minus four four into one fifty. इसको आगे और सिंप्लीफाई हम कर लेते हैं। यहाँ पर ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता है, फोर हंड्रेड। अगर आपको स्क्वायर नहीं आता तो आप इस मेथड से निकाल सकते हो। पाँच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और पाँच दूना दस और ये हो जाएगा दो सौ और ये हो जाएगा पंद्रह चौक साठ छः सौ। अब इसमें से ये कितना होगा, चार और दो छः, ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा और हमें कितना मिलेगा पच्चीस, जो कि कितना मिला एल माइनस बी का होल स्क्वायर। तो एल माइनस बी यहाँ से कितना मिलेगा फ्रेंड्स, फाइव। तो एल माइनस बी है हमारे पास और एल प्लस बी भी है। अब इन दोनों को सिंप्लीफाई कर लेते हैं। एल प्लस बी कितना है हमारे पास पच्चीस यहाँ से, और एल माइनस बी की वैल्यू हम निकाल चुके हैं पाँच, दोनों को जोड़ देंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा टू एल और ये हो जाएगा तीस। तो एल की वैल्यू यहाँ से कितनी मिलेगी फ्रेंड्स, पंद्रह। तो बी कितना मिलेगा, यहाँ पर अगर आप पंद्रह वैल्यू रख देते हो या फिर इस इक्वेशन में पंद्रह वैल्यू अगर आप पुटअप करते हो किसकी, एल की, तो यहाँ से पंद्रह माइनस पच्चीस माइनस पंद्रह कितना हो जाएगा दस। तो लेंथ कितनी आई पंद्रह और विड्थ कितनी आई दस, तो वैल्यू कितनी आई हमारी टेन और फिफ्टीन, जो कहाँ पर है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए और क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि कंसेप्ट क्लियर होते जाएं आपके। यदि दो आयतों की लंबाई का अनुपात ये देके रखा है और चौड़ाई का अनुपात ये है, तो आयतों के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। If the ratio of length क्या है, लेंथ एल वन और एल टू, दो रेक्टेंगल से उनकी एल वन एल टू लंबाइयों का अनुपात दे के रखा है चार अनुपात पाँच, और इनकी ब्रेड्थ यानी कि B one divide by B two का रेशो कितना दे के रखा है वन डिवाइड बाई टू। अगर हम इनका मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें एरिया का रेशो निकल आएगा कैसे, क्योंकि एरिया क्या होता है रेक्टेंगल का, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो वो कैसे मिलेगा अगर ये इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन दोनों का हम क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो L one into B one divide by L two into B two हमें क्या मिल जाएगा A one divide by A two area, यानी कि four divide by five into one divide by two, two two ज़ा फोर, दो बटे पाँच। अब यहाँ पर दो बटे पाँच तो दे के नहीं रखा, ऑप्शन सारे गलत है, नहीं है, मैच करते जाइए। अगर हम दो में इसका मल्टीप्लाई अगर नहीं भी करते हैं तो दो में मल्टीप्लाई भी कर देते हैं इसका दोनों साइड ऊपर नीचे, तो कितना हो जाएगा टू टू ज़ा फोर और फाइव टू ज़ा टेन, तो या तो दो बटे पाँच आंसर हो सकता है या फिर चार बटे दस, फोर एस टू टेन इसका एरिया का जो आएगा रेशो आएगा। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः आपको टेन मीटर और ट्वेंटी फोर मीटर दे के रखी है, इसका प्रत्येक विकर्ण कितना लंबा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर विकर्ण की लंबाई, ये क्वेश्चन आईएमपी है, अभी टेक्निकल का जो एग्जाम हुआ था जनवरी में उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था विकर्ण से रिलेटेड। तो विकर्ण का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए कि जब आयत दिया हो या फिर रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल का जो विकर्ण होता है डायगोनल उसका फॉर्मूला क्या होता है? Under root L square plus B square, मतलब लंबाई का स्क्वायर और चौड़ाई, लेंथ का स्क्वायर और ब्रेड्थ का स्क्वायर। तो लेंथ कितनी दे के रखी है? टेन का स्क्वायर, और चौड़ाई कितनी? ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। और आगे सोल्व करते हैं तो ये हंड्रेड हो जाएगा। और ट्वेंटी फोर का स्क्वायर अगर आपको नहीं आता है तो ट्वेंटी प्लस फोर का होल स्क्वायर करके कर लीजिए। इस मेथड से भी आप स्क्वायर निकाल सकते हो। ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और फोर टू ज़ा एट और एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन सिक्सटी। आगे इसको हम सिंप्लीफाई करें चार और ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड और ये हो जाएगा six hundred sixty, six hundred sixty में आप सिक्सटीन ऐड करोगे तो six hundred and seventy six. अब six hundred and seventy six किसका होगा? तो फ्रेंड्स सिक्स आ रहा है, तो इसका मतलब ये है, इसको निकालने की ट्रिक भी बता देती हूँ। अंडर रूट अगर इतने बड़े बड़े भी आ जाते हैं आपको, जैसे कि यहाँ पर सिक्स आया तो सिक्स किस में आता है? सिक्स का सिक्स में मल्टीप्लाई करते हैं और फोर का फोर में मल्टीप्लाई होता है, तब जाके हमें क्या मिलता है, जैसे सोलह आएगा तो इसमें लास्ट में सिक्स मिलेगा, इसमें छत्तीस आएगा इसमें सॉरी तो सिक्स मिलेगा, और इसमें सोलह आएगा तो सिक्स मिलेगा। तो दो कंडीशन में या तो सिक्स और चौदह और सोलह का तो इतना ईजी हो नहीं सकता। तो चौदह और सोलह के बाद नेक्स्ट नंबर किसका आएगा, या तो ट्वेंटी फोर होगा या फिर ट्वेंटी सिक्स होगा, तो दोनों आप चेक कर सकते हैं। तो अगर ट्वेंटी फोर का आप चेक करोगे तो ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेंटी फोर कितना होगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर टू ज़ा एट और एक नाइन, फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, सेवन और फाइव सेवेंटी, ये कम आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ट्वेंटी सिक्स है, तो ट्वेंटी सिक्स आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसका जो अंडर रूट निकलेगा वो कितना निकलेगा, ट्वेंटी सिक्स। और ये क्या था, डायगोनल, तो डायगोनल कितना आया इसका, ट्वेंटी सिक्स मीटर। तो इस तरह से आप स्क्वायर रूट इस ट्रिक के हेल्प से निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो कर लीजिए। वर्ग और आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है अगर, और यदि वर्ग की एक भुजा आपको 40 सेंटीमीटर और आयत की लंबाई आपको कितनी 64 सेंटीमीटर है, तो आयत का परिमाप क्या होगा। तो इन्होंने बोला है कि जो स्क्वायर और रेक्टेंगल है उनके एरियाज इक्वल है। तो इसका मतलब क्या हुआ, स्क्वायर का एरिया कितना होता है, भुजा का स्क्वायर, और रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ये दोनों इक्वल हैं। और क्या दे के रखा है आपको, स्क्वायर की साइड दे के रखी है फोर्टी सेंटीमीटर, तो स्क्वायर की साइड अगर फोर्टी सेंटीमीटर दे के रखी है तो स्क्वायर का एरिया ये होता है भुजा का स्क्वायर, और भुजा तो आपको ऑलरेडी एज तो आपको दे के रखी है, तो ये हो जाएगा फोर्टी का स्क्वायर। और क्या दे के रखा है, लेंथ दे के रखी है रेक्टेंगल की सिक्सटी फोर सेंटीमीटर, तो आपको पेरीमीटर बताना। तो यहाँ पर क्या नहीं है हमारे पास, ब्रेड्थ, और पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, रेक्टेंगल के परिमाप का formula two into L plus B, L तो है लेकिन बी चाहिए, तो बी हमें यहाँ से मिल जाएगा, ये इनसे पूछा है। तो चलिए इसको सिंप्लीफाई कर दिया, हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन डिवाइड बाय सिक्सटी फोर, और यहाँ से मिल जाएगी हमें ब्रेड्थ। ये कितना हुआ, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, और सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी। तो यहाँ से ब्रेड्थ की वैल्यू कितनी मिलेगी फ्रेंड्स, ट्वेंटी फाइव मीटर। अब ब्रेड्थ तो हमारे पास आ गई, अब हमसे पेरीमीटर पूछा है, वैल्यू पुटअप कर दीजिए। एल ऑलरेडी सिक्सटी फोर दे के रखा है, ये ट्वेंटी फाइव, तो वैल्यू कितनी आएगी पेरीमीटर की, फाइव प्लस फोर नाइन, छः और दो आठ, एटी नाइन इंटू टू, टू नाइन ज़ा एटीन और ये हो जाएगा टू एट ज़ा sixteen plus one seventy, one seventy eight metre. Metre नहीं, यहाँ सेंटीमीटर में आंसर दे के रखा है, तो किसमें आएगी, सेंटीमीटर में। तो इस तरह से सिर्फ आपका मैथ्स में फार्मूला का खेल, अगर फार्मूला आपको आता है तो आप एक दूसरे में इधर उधर वैल्यू पुटअप करके उसका कैलकुलेशन कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक वर्ग की भुजा दे के रखी है, इसका विकर्ण क्या होगा। ये भी आईएमपी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम में पूछे गए हैं। तो वर्ग का जो विकर्ण का फॉर्मूला होता है डायगोनल ऑफ द स्क्वायर, वो किसके बराबर होता है friends, under root two into भुजा यानी कि साइड। अब यहाँ पर अंडर रूट टू क्या दे के रखा है, भुजा कितनी दे के रखी है, फोर अंडर रूट टू। तो यहाँ पर विकर्ण की लेंथ कितनी आ जाएगी, under root two under root two कितना हो जाएगा, फोर ऑलरेडी है, टू हो जाएगा, तो फोर टू ज़ा एट मीटर। तो इस तरह से सिंपल क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, फॉर्मूला नोट करते जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयताकार भूखंड भूखंड की आसन्न भुजा, आसन्न मतलब एडजेसेंट, मतलब इस तरह की जो भुजा होती है उन्हें आसन्न भुजा एडजेसेंट, जो एक दूसरे से लगी हुई होती है। और अपोजिट भुजाएं कौन सी होती है, अपोजिट साइड्स इस तरह की, ये और ये, ये अपोजिट में आती है और ये एडजेसेंट में आती है। तो क्या दे के रखा है, एक भुजा सात मीटर है, मान ली ये भुजा सात मीटर और इसका विकर्ण दे के रखा है कितना, ट्वेंटी फाइव, और ये क्या है, एक रेक्टेंगल है, आयताकार भूखंड है इस तरह से। तो क्या पूछा है, इसका क्षेत्रफल, इसका पूरा एरिया। तो एरिया अगर आपको निकालना है, क्योंकि ये रेक्टेंगल है तो क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, लेकिन हमारे पास लेंथ तो है, ब्रेड्थ तो है ही नहीं, तो ब्रेड्थ कैसे निकालेंगे। डायग्राम में अगर आप देखोगे तो रेक्टेंगल के जो कॉर्नर में एंगल बनते हैं वो नाइन्टी डिग्री के बनते हैं, और नाइन्टी डिग्री का अगर ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो उसमें आप पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो। तो पाइथागोरस थ्योरम से क्या होगा, कर्ण यानी कि डायगोनल या फिर विकर्ण हाइपोटेनियस का square is equal to seven का स्क्वायर प्लस ब्रेड्थ का स्क्वायर। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर अगर आपने कहा ट्वेंटी प्लस फाइव कर लीजिए इसका स्क्वायर, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन प्लस बी का स्क्वायर, ये हो जाएगा four hundred twenty five, five two ज़ा टेन और टू हंड्रेड, ये माइनस फोर्टी नाइन इधर आ जाएगा बी स्क्वायर। देखिए इसका स्क्वायर अगर निकालोगे मल्टीप्लिकेशन मेथड से तो ज़्यादा लंबा पड़ जाएगा, लेकिन इस मेथड से करोगे तो थोड़ा ईजी हो जाएगा। ये हो जाएगा चार और दो छः, six twenty five, six twenty five में से फोर्टी नाइन को माइनस कर दीजिए, कितना होगा five seventy six is equal to B square. और फाइव सेवेंटी सिक्स का हम अभी निकाल चुके हैं, जो कि किस, किसका था, ट्वेंटी फोर का था। तो ये निकालना भी आपको आना चाहिए, अंडर रूट किसका है, ट्वेंटी फोर का है, जो कि हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। तो बी की वैल्यू कितनी, ट्वेंटी फोर मीटर आई। पूछा क्या है इन्होंने, एरिया ऑफ द प्लॉट, ये एरिया पूछा है, तो एरिया क्या है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ कितनी है हमारी सेवन और ब्रेड्थ हम निकाल चुके हैं कितनी, ट्वेंटी फोर, तो ये कितना हो जाएगा 168 मीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए और क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयत की चौड़ाई को 80 परसेंट से बढ़ा दिया जाता है, इसके लंबाई को कितना प्रतिशत कम कर दिया जाए जिसका इसका क्षेत्रफल क्या रहे, सेम रहे, चेंज ना आए। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप ट्रिक नोट कर लीजिए कॉपी में कि अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए कि लंबाई या चौड़ाई में से किसी एक को भी बढ़ाना हो, लेंथ और ब्रेड्थ इसमें से किसी एक को भी अगर बढ़ा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल को सेम, सेम किसको, एरिया को सेम अगर रखना हो तो उसके लिए दूसरी भुजा में कोई सी भी दूसरी लेंथ हो या ब्रेड्थ हो उसमें कितनी कमी करना चाहिए। इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको फॉर्मूला यूज़ करना है क्या, कमी का। कमी का बता रही हूँ, कमी का फॉर्मूला क्या होता है, x divide by hundred plus x into hundred. ये परसेंटेज में कमी आ जाएगी उसकी, डिक्रीजिंग आ जाएगा, डिक्रीज आ जाएगा। और अगर इसके अपोजिट अगर आपसे ये पूछा जाए, वृद्धि पूछी जाए कि यहाँ पर अभी बढ़ा हुआ बोला गया और कभी बोल दिया जाए कि कमी कर दी जाए किसी भी एक भुजा में, या तो लंबाई में हो सकता है या फिर चौड़ाई में हो सकता है, कमी दे दी जाए और आपसे दूसरी भुजा में बढ़ोतरी पूछी जाए जिससे कि क्षेत्रफल सेम रहे, तो उसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा x divide by hundred minus x into hundred. ये दो फॉर्मूला नोट कर लीजिए, इस टाइप के क्वेश्चन या I am P question है, टेक्निकल वाले स्पेशली ध्यान दीजिए, उनको ये इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। Nursing Assistant वालों को भी आ सकते हैं अगर पेपर थोड़ा सा लेंदी हो तो। तो यहाँ पर कमी पूछी है तो कमी हम निकाल लेंगे ये वाले फॉर्मूले से। वैल्यू एक्स क्या है जो कि यहाँ पर बढ़ा हुआ है, तो कितना है eighty, hundred plus eighty into hundred, तो परसेंटेज इंक्रीज इंक्रीज आ जाएगा यहाँ पर eighty, one eighty into hundred, ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल और ये हो जाएगा eight hundred divide by eighteen, और सॉल्व कर लीजिए इसको, टू नाइन ज़ा एटीन, टू फोर ज़ा eight, four hundred divide by nine. और फोर हंड्रेड डिवाइड बाय नाइन को अगर आप सिंप्लीफाई करने जाओगे, इसको मान लीजिए मैं कैंसिल आउट करती हूँ तो कितना होता है, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फोर्टी फोर आएगा और बचेगा कितना, फोर बचेगा, तो फोर एस टू नाइन, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया मैंने, तो forty four is to four divide by nine इसका आंसर होगा। ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कैसे किया जाता है फ्रेंड्स, उसको डिवाइड कर दिया, जो रिमाइंडर बचा, जैसे यहाँ पर चार रिमाइंडर बचा तो जो पूरी तरह से डिवाइड हो गया उसको तो यहाँ लिख देते हैं, और जो रिमाइंडर बचा उसको ये जो नीचे वाला नंबर है उसको डिवाइड में करके ऐसे लिख देते हैं। तो ये होता है मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्जन। तो इसका आंसर मिला हमें forty four is to four divide by nine percent. चलिए नोट कर लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयताकार खेत की चौड़ाई लंबाई का फाइव डिवाइड बाय एट भाग है, यदि उसका क्षेत्रफल इतना वर्ग मीटर हो तो लंबाई चौड़ाई से कितनी अधिक है ये पूछा है। पेपर अगर हाई लेवल का आता है तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। वैसे ये कैलकुलेशन ही है और ज़्यादा कुछ टफ नहीं है, क्वेश्चन पढ़ के थोड़ा लग रहा है कि टफ है, बाकी ये टफ नहीं है, स्टेप वाइज करते जाओगे तो समझ में आएगा। अब एक आयताकार खेत की चौड़ाई मतलब उसकी ब्रेड्थ उसकी लंबाई की, लेंथ की कितनी, फाइव डिवाइड बाई एट है, जिसकी बोला ना उसमें मल्टीप्लाई करना है, लंबाई की पाँच बटे एट है उसकी ब्रेड्थ। ये हमने यहाँ तक कर लिया। अब बोला है कि उसका क्षेत्रफल, अब आयताकार क्षेत्रफल कितना होता है आयत का, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, जो कि कितना देके रखा है टू फाइव सिक्स ज़ीरो। तो आपसे क्या पूछा है, लंबाई चौड़ाई से कितनी अधिक है। अब ये वाली लाइन, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये कैसे बनाएंगे। क्या पूछा है कि उसकी लंबाई किससे, चौड़ाई से कितनी अधिक है, कितनी अधिक मतलब प्लस है, तो ये हमने लगा दिया क्या, प्लस लगा दिया। ये आपको फाइंड आउट करना है, ये है आपका क्वेश्चन। तो इसके लिए आपको लेंथ और ब्रेड्थ दोनों चाहिए। चलिए हम निकालने की कोशिश करते हैं, कैसे निकालेंगे। यहाँ पर आपको देखे रखा है ब्रेड्थ की वैल्यू कितनी है, five divide by eight into L, और ऑलरेडी एक एल तो दे रखा है, तो यहाँ से एल की वैल्यू आ जाएगी, कितनी आएगी, चलिए हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, और एट का इसमें अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो लेंथ का स्क्वायर कितना आएगा, five hundred twelve into eight. अब फाइव हंड्रेड ट्वेल्व को अगर मैं ऐसे सॉल्व करती हूँ, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर और टू वन ज़ा two, one two three four five six seven eight nine, two की पावर नाइन आ रहा है यहाँ पर। ये टू की पावर नाइन और ये, ये कितना होता है, टू की पावर थ्री, तो ये दोनों जुड़ जाएंगी तो कितना होगा, नौ से दस ग्यारह बारह, दो की पावर बारह एल स्क्वायर। तो एल की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, ये इसको डिवाइड में अगर ये बारह की पावर में दो डिवाइड में चला जाएगा तो टू की पावर सिक्स बचेगा। तो टू की पावर सिक्स कितना होता है, सिक्सटी फोर। तो ये एल की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, सिक्सटी फोर आ गई। अब हमसे पूछा क्या है कि लेंथ ब्रेड्थ से कितनी ज़्यादा है, तो पहले ब्रेड्थ तो निकाले तब तो ज़्यादा पता चलेगा। तो ब्रेड्थ कितनी होती है, फाइव डिवाइड बाय एट, यहाँ से निकाल लेंगे वैल्यू एल के पुटअप करके सिक्सटी फोर, आठ उठी चौंसठ, आठ पंजे चालीस ही हो जाएगा, फोर्टी सेंटीमीटर। दोनों की वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर देते हैं तो लेंथ कितनी है, सिक्सटी फोर, क्वेश्चन मार्क है कि कितनी ज़्यादा है वो हमसे पूछा है, और ब्रेड्थ कितनी निकाल चुके हैं फोर्टी, तो सिक्सटी फोर में से फोर्टी को आप माइनस करोगे तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी जो कि कितनी होगी, चार, ट्वेंटी फोर। तो कितनी ज़्यादा है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो इस तरह से क्वेश्चन इजी है, लेकिन कैसे इक्वेशन कैसे बनाना चाहिए मैथ्स में आपको आना चाहिए। तो यहाँ पर ये इक्वेशन मेन थी, अगर ये आप बना लेते हो तो आपका ये, क्योंकि आप लेंथ और ब्रेड्थ तो इजीली निकाल लोगे, लेकिन ये इक्वेशन थोड़ा बनाना टफ हो जाता है, तो इनको बनाना आपको आना चाहिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई को क्रमशः 20 प्रतिशत और 30 प्रतिशत से बढ़ा दिया जाता है तो उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो फ्रेंड्स इस तरह से क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि अगर लंबाई और चौड़ाई दोनों को बढ़ा दिया जाए, दोनों में बढ़ोतरी कर दिया तो क्षेत्रफल में कितना बढ़ेगा, तो उसके लिए आपको ट्रिक नोट कर लीजिए। वैसे लॉन्ग मेथड से भी करा सकती हूँ, लेकिन जहाँ ट्रिक की ज़रूरत लगेगी वहाँ मैं आपको ट्रिक नोट करवा दूँगी। तो वृद्धि जो पूछी जाए तो वो क्या होती है, x plus y plus x into y divide by hundred, जहाँ पर ये क्या है, दोनों में इंक्रीमेंट है, वृद्धि है। तो ये कितना है, twenty plus thirty, twenty into thirty divide by hundred, ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ये हो जाएगा पचास, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो कितने की वृद्धि हुई, फिफ्टी सिक्स परसेंट की। तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया इसलिए आंसर क्या है, नन ऑफ दिस. चलिए एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। एक आयताकार बगीचे की लंबाई 90 मीटर है और चौड़ाई आपको ये देके रखी है, उसके चारों ओर तीन मीटर की पगडंडी बनाई गई है। यदि उस पर घास लगवाने का खर्च इतना है तो घास लगवाने का कुल खर्च क्या होगा। अब क्या दिया है यहाँ पर, एक आयताकार बगीचे की लंबाई, एक आयताकार क्या है, रेक्टेंगल, डायग्राम ठीक से नहीं बना है, आप परफेक्ट बना लीजिएगा। यहाँ पर आयताकार एक बगीचा देके रखा है जिसकी लंबाई और चौड़ाई देके रखी है, लंबाई 90 है और चौड़ाई 40 है। इसके चारों ओर क्या किया गया है, इसके चारों ओर इस तरह से तीन मीटर चौड़ी, कितनी, तीन मीटर चौड़ी एक पगडंडी बनाई गई है, फुटपाथ बनाया गया है। तो उस घा उस पर घास लगवाने का खर्च आपको पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर दे रखा है। किस पर घास लगवाने का, ये जो पगडंडी है, पगडंडी पर घास लगाने का खर्चा कितना है, पचास पैसे। पचास पैसे ध्यान रखिएगा, पैसे दे के रखा है, पचास पैसे कितना, एक मीटर स्क्वायर, मतलब एक मीटर स्क्वायर का कितना पचास पैसे लेगा। अगर पैसे को हम रुपए में कन्वर्ट करते हैं तो वन मीटर स्क्वायर कितने बराबर आ जाएगा, एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, तो उसको डिवाइड कर देंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव रुपीज़ यहाँ पर खर्चा आ जाएगा इस पगडंडी पर घास लगवाने का। तो यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन, ये तो पगडंडी का दे के रखा है कि पगडंडी पर एक मीटर स्क्वायर का वो इतना रुपये लेता है। तो ये जो पगडंडी है, फुटपाथ है, इस पर घास लगवानी है, इस घास लगवाने का जो खर्चा है वो आपको निकालना है। तो खर्चा हम कैसे निकाल सकते हैं फ्रेंड्स, एरिया कैलकुलेट करके। अगर ये पगडंडी फुटपाथ का एरिया हमें पता चल जाए, एरिया ऑफ पाथ, अगर एरिया का पाथ पता चल जाता है तो एरिया अगर पता चल जाता है तो उसमें हम एक मीटर स्क्वायर एरिया का इतना रुपये लगता है, तो टोटल एरिया में अगर इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल खर्च आ जाएगा। तो हमें पाथ का एरिया चाहिए, तो पाथ का एरिया फ्रेंड्स कैसे निकल सकता है, ये बड़ा वाला रेक्टेंगल आपको दिख रहा होगा, बड़ा वाला आयत, इसमें से अगर हम छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल हटा देते हैं तो हमें पाथ जो होता है इस इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। इस तरह से हम सर्कल में भी एक क्वेश्चन कर चुके हैं, सर्कल हो, रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, सभी में अगर आपको पाथ का एरिया पूछे तो आपको बड़े में से छोटा हमेशा माइनस करना है। तो एरिया ऑफ बड़े रेक्टेंगल का एरिया क्या निकलेगा, उसके लिए उसकी लेंथ और ब्रेड्थ चाहिए, और हमारे पास क्या है, छोटे रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेड्थ है, बड़े रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेड्थ आप निकाल सकते हो। हमें क्या दे के रखी है, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ 90 है, लेकिन इतना क्या है, तीन मीटर चौड़ा और इधर से भी तीन मीटर चौड़ा, तो इसकी टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, तीन प्लस तीन छः प्लस कर देंगे इसमें, तो ये हो जाएगा ninety plus six into breadth कितनी है, फोर्टी, फोर्टी में भी आप ऊपर से और नीचे से तीन तीन प्लस कर दोगे तो छः आ जाएगा। तो ये टोटल क्या हो गया, area of the big rectangle, तो ये हो जाएगा ninety six into forty six. अब इसमें से आपको माइनस किसको करना है, छोटे वाले रेक्टेंगल के एरिया को। छोटे वाले रेक्टेंगल का कितना है, नाइन्टी इंटू फोर्टी। अब इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगी वैल्यू फोर फोर वन सिक्स। आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, नाइन्टी प्लस फोर्टी करके कर लीजिए या फिर डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर फोर वन सिक्स आएगा और ये हो जाएगा नौ चौक छत्तीस सौ। इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, वन सिक्स और ये मिलेगा eight. Eight hundred and sixty metre square का ये रास्ता है, इसका एरिया आ गया। तो एक मीटर स्क्वायर का इतना पैसे लेता है, तो 816 मीटर स्क्वायर का कितना लेगा, 0.5 का मल्टीप्लाई अगर हम कर देते हैं तो कितना मिलेगा, फोर ज़ीरो एट रुपीज़। तो कितना खर्चा आया, चार सौ आठ रुपये का। तो फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन रेक्टेंगल, स्क्वायर, सर्कल तीनों में आ सकते हैं, तीनों की प्रोसेस सेम ही रहेगी, सिर्फ यहाँ पर जो फॉर्मूले हैं एरिया के वो चेंज हो जाएंगे और खर्च, खर्च से रिलेटेड आईएमपी क्वेश्चन है, एक एग्जाम में पूछे जाते हैं कि खर्च कितना होगा, तो इस तरह से आप निकाल सकते हो। तीनों चारों टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर आपके कवर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आयताकार बगीचे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दे के रखा है आपको। इसमें घास लगवाने में कुल खर्च इतना हुआ है, यदि घास लगवाने की दर इतनी है तो बगीचे की चौड़ाई पूछी हुई है। क्या दे के रखा है, आयताकार बगीचे की लंबाई और चौड़ाई, इनका अनुपात दे के रखा है नाइन डिवाइड बाय फोर। अब इन्होंने क्या कहा है कि इनमें घास लगवाने का कुल खर्च, तो हमें सब कुल खर्च मतलब ये है कि जितना एरिया होगा रेक्टेंगल का उस एरिया के हिसाब से इतना खर्च आया। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल किसके बराबर होगा फ्रेंड्स, क्योंकि टोटल एरिया का खर्च दे के रखा है वो कितना है, इतना है, और एक मीटर स्क्वायर का कितना ले रहा है वो चार रुपये, और ये टोटल एरिया है, टोटल इतना खर्च है। तो एरिया निकालने के लिए, रेक्टेंगल का एरिया निकालने के लिए आप क्या करोगे, जो टोटल खर्च है उसको एक मीटर स्क्वायर के चार्ज के से डिवाइड अगर हम कर देते हैं तो रेक्टेंगल का एरिया निकल जाएगा। कैसे निकल जाएगा एरिया फ्रेंड्स, क्योंकि टोटल इतने रुपए हैं, टोटल रुपए को आप प्रति मीटर स्क्वायर से अगर डिवाइड करते हो तो रेक्टेंगल का टोटल एरिया आ जाता है। तो वो कितना होगा, चार त्रि बारह, चार छंग चौबीस और ये ज़ीरो, और ये ज़ीरो, यहाँ पर डबल ज़ीरो था, एक ज़ीरो लिखना भूल गई मैं, तो ये हो जाएगा कितना थर्टी सिक्स डबल ज़ीरो। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना आ गया फ्रेंड, छत्तीस सौ, किस में दिया हुआ है, मीटर में दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर ये जो है ये पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से था इसलिए मीटर स्क्वायर में आएगा। ये तो एरिया आ गया। और एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रिथ जो कि हम निकाल चुके हैं कितना, छत्तीस सौ। अब लेंथ इंटू ब्रिथ में रेशो दे के रखा है, ये कितना हो जाएगा नाइन एक्स और ये कितना हो जाएगा फोर एक्स, क्योंकि रेशो रहता है तो हम एक अनुपातिक ले लेते हैं जो कि एक्स लिया हमने रेशो का कॉफिशिएंट। ये हो जाएगा नाइन थ्री नाइन फोर ज़ा thirty six x square is equal to thirty six, thirty six one ज़ा थर्टी सिक्स और एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पर टेन। पूछा क्या है, बगीचे की चौड़ाई, चौड़ाई कितनी आएगी इसमें से फोर एक्स होगी, तो फोर इंटू एक्स यानी कि फोर इंटू टेन कितना आ जाएगी फोर्टी। और इसी तरह से अगर लंबाई पूछी हो तो नाइन एक्स आ जाती, तो हमारा आंसर क्या मिला हमें फोर्टी मीटर। तो फ्रेंड्स एरिया और वॉल्यूम के जो क्वेश्चंस होते हैं इजी होते हैं लेकिन थोड़े से लेंदी होते हैं और फॉर्मूले पर बेस्ड होते हैं, तो इसमें आपको थोड़ा कैलकुलेशन जल्दी करना सीखना होगा और आपको यहाँ पर फॉर्मूले याद होना चाहिए। फॉर्मूले नोट करते जाइए कॉपी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक फुलवारी का विकर्ण इतना देके रखा और इसके चारों ओर दो मीटर चौड़ा रास्ता तैयार किया गया है, तो उस रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा। क्या देके रखा है, एक वर्ग देके रखा है, एक वर्गाकार फुलवारी जिसका आपको विकर्ण देके रखा है twenty four S to two metre square. अब इसके चारों ओर कितना दो मीटर चौड़ा रास्ता बनाया गया है, तो रास्ते का क्षेत्रफल आपको बताना है। तो रास्ते का क्षेत्रफल मैंने बताया कि बड़े वाले में से छोटे को माइनस कर दीजिए तो आपका पाथ का क्षेत्रफल आ जाएगा, वो तो आ जाएगा, लेकिन उसके लिए हमें इन दोनों की जो है भुजा भी तो याद होनी चाहिए, एज भी तो होनी चाहिए पता। तो हमें तो एज दे के ही नहीं रखी, सिर्फ विकर्ण दे के रखा था। अभी मैंने विकर्ण का फॉर्मूला डिस्कस कर चुकी हूँ, स्क्वायर का वो कितना होता है अंडर रूट टू इंटू भुजा। तो विकर्ण कितना twenty four under root two दे के रखा है, अंडर रूट टू इंटू भुजा आ जाएगी यहाँ से किसकी, ये छोटे वाले की, ये कैंसिल हो जाएगा, एज आ जाएगी यहाँ पर कितनी आई ट्वेंटी फोर। तो ये तो छोटे वाले की आ गई, तो छोटे वाले की तो आ गई, लेकिन बड़े वाले की भी तो निकालना है, तो बड़े वाले की कितना दो आगे से और दो इधर से प्लस कर दीजिए तो उसकी जो भुजा आ जाएगी बड़े वाले की वो आ जाएगी कितनी चौबीस और चार अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा बड़े वाले का स्क्वायर ट्वेंटी एट का square, twenty four plus four कर दोगे तो ट्वेंटी एट आ जाएगी इसकी एज। ट्वेंटी एट का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, ये पाथ का क्षेत्रफल आ जाएगा जो कि पूछा है। अब इसमें आप क्या कर सकते हो, या तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, चलिए कोई नहीं, हम एक बार प्लस और एक बार माइनस कर लेते हैं, या फिर ऐसे नहीं करना तो ट्वेंटी एट को आप और सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन भी साथ में बताती जाऊंगी कि कितना ईजी तरीके से क्वेश्चन आपको सॉल्व कर सकते हो। तो नाइन्टी फोर प्लस फोर का स्क्वायर कर देते हैं, मैं ट्वेंटी एट को इस तरह से लिख सकती हूँ। आगे ये ए का स्क्वायर, बी का स्क्वायर सोलह और टू ए बी चार दूना आठ और eight twenty four into eight हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फोर। ये देखो कैलकुलेशन कितना ईजी हो गया, ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फोर कैंसिल, ये सिक्सटीन और ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, आठ दूना सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, one ninety two, one ninety two plus sixteen कितना होगा, छः और दो आठ, नौ और एक दस और एक दो सौ आठ। तो कितना आया इस बात का क्षेत्रफल, दो सौ आठ वर्ग मीटर, मीटर स्क्वायर। चलिए फॉर्मूला नोट करते जाइए साथ साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
एक आयताकार लोहे की चादर से अधिकतम क्षेत्रफल का एक वृत्त भाग काट लिया जाता है। एक आयताकार रेक्टेंगल चादर है, इसमें से मैक्सिमम कौन कितना सर्कल आप निकाल सकते हो, उसकी चौड़ाई के बराबर, लेंथ के बराबर सर्कल इसमें से नहीं निकलेगा, ठीक है। तो इतना मैक्सिमम सर्कल इसमें से काट लिया जाता है। तो उस लोहे की चादर के शेष भाग, मतलब ये जो बचा हुआ भाग है, ये स्क्वायर काटने के, ये सर्कल काटने के बाद वो आपको बताना है। और आपको लंबाई दे के रखी है कितनी, तीस, और चौड़ाई दे के रखी है चौदह। तो आप क्या करोगे, अगर आप ये बड़े वाले रेक्टेंगल के एरिया में से माइनस कर दोगे सर्कल के एरिया को, तो ये बचे हुए क्षेत्रफल का एरिया आपको आ जाएगा रिमेनिंग एरिया। इस तरह से आप कंसेप्ट बना सकते हो फ्रेंड्स, ये थोड़ा मैथ्स कंसेप्ट वाइज भी चलता है। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इक्वेशन बना लिया। मुझे रेक्टेंगल का एरिया चाहिए। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, length into breadth minus circle का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, पाई बाईस बटे सात। अब आर कहाँ से लेकर आऊँ, तो फ्रेंड्स आर क्या होगी, मैक्सिमम इतना डायमीटर का यहाँ पर सर्कल कटेगा कितना, ब्रेड्थ के बराबर, इसको आधा कर दोगे तो यहाँ से रेडियस आ जाएगी जो कि कितनी आएगी सात, तो seven into seven pi r square से ये हो जाएगा तीन चौक बारह, तीन एकम तीन और चार, चौदह तिया बयालीस, ये जीरो, ये सेवन से सेवन कैंसिल, सात दूना चौदह, सात दूना चौदह पंद्रह, इसको माइनस कर लीजिए तो कितना मिलेगा आपको सिक्स, सिक्स और टू मीटर स्क्वायर। तो कितना आया उसका एरिया बचे हुए भाग का, two hundred and sixty six metre square. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक कमरे की लंबाई और चौड़ाई आपको इतना दे के रखी हुई है, तो फर्श के लिए वर्गाकार टाइल्सों की न्यूनतम संख्या। फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन, ये आईएमपी क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में टेक्निकल वाले स्पेशल ध्यान दीजिए, उनको पूछे जाते हैं। तो एक कमरा दे के रखा आयताकार, जिसकी आपको चौड़ाई दे के रखी है ये, और लंबाई दे के रखी है और चौड़ाई ये दे के रखी है। तो इसमें आप कितनी न्यूनतम संख्या टाइल्स की, कितनी टाइल्स आप इसमें लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स टाइल्स, ये क्वेश्चन थोड़ा टफ है, इसे थोड़ा इजी भी पूछा जाता है। यहाँ पर टाइल्स के डायमेंशन भी आपको दे रखेंगे, जैसे दो बाय दो की, तीन बाय तीन की कितने टाइल्स लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पर इन्होंने टाइल्स के डायमेंशन यानी कि टाइल्स की जो भुजा है, लेंथ है, वो कुछ नहीं दिया है। तो इस केस में आपको क्या करना है, इन्होंने क्या कहा है, टाइल्स की आपको संख्या बतानी। तो टाइल्स की आप संख्या कैसे निकाल सकते हो, area of room divide by area of tiles, ये होता है नंबर ऑफ टाइल्स का फॉर्मूला, ठीक है। अब area of room, area of room तो आप निकाल सकते हो एटीन इंटू फाइव करके लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अब टाइल्स का एरिया कैसे निकालोगे, एरिया ऑफ टाइल्स का आपको निकालना पड़ेगा, वो कैसे निकालोगे, अगर आपको टाइल्स के डायमेंशन नहीं दे के रखी तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो ये पूरा रूम है इस रूम की लेंथ और ब्रेड्थ का आपको एच सी एफ निकालना पड़ेगा। एच सी एफ अगर आप निकाल लोगे इन दोनों का तो इससे आपको मैक्सिमम साइज टाइल्स का पता चल जाएगा।
मैक्सिमम निकालने के लिए हम एचसीएफ निकालते हैं, इसलिए एचसीएफ निकाल रहे हैं, एलसीएम नहीं निकाल रहे क्योंकि उससे मिनिमम साइज़ पता चलता है। हमें मैक्सिमम साइज़ कितनी आ सकती है साइज़ की टाइल्स एक रूम में वो निकालना। तो एटीन इंटू फाइव का एचसीएफ कैसे निकालते हैं, थ्री सिक्स ज़ा एटीन और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब इन दोनों में जो कॉमन आता है वो एचसीएफ होता है, तो एचसीएफ कितना, तीन। तो मैक्सिमम कितने डायमेंशन की टाइल्स इसमें बैठ सकती है, तीस मीटर, तीन मीटर की। तो तीन मीटर की टाइल्स निकल गई, तो यहाँ एरिया ऑफ टाइल्स का क्या, उसकी भुजा आ गई, तो थ्री इंटू थ्री कर दीजिए तो कितना आएगा, एटीन इंटू फाइव तो है ही यहाँ पर, और थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, पंद्रह दूना तीस। तो मैक्सिमम कितनी टाइल्स आगे जाएगी, तीस टाइल्स इस रूम में लग सकती है। तो इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पर दो तरह के टफ लेवल का भी कवर हो गया और इजी लेवल का अगर आपसे डायरेक्ट यहाँ पर टाइल्स के डायमेंशन दे रखते हैं कि तीन थ्री बाई थ्री की टाइल्स लगाना है, तो डायरेक्ट इसका एरिया और इसका एरिया डिवाइड करके आप नंबर ऑफ टाइल्स भी निकाल सकते हो। इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में अगर आए तो।
तो फ्रेंड्स ये थी हमारी एरिया से रिलेटेड क्लास। वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया तो लाइक करना ना भूले और वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।